हमने अपना रिमोट कंट्रोल लोगों के हाथ में दे रखा है। हमने अपना रिमोट कंट्रोल कंडीशन, सिचुएशंस, बाहर सबको दे दिया। लोग बटन दबाते हैं कि खुश हो जाओ तो हम खुश हो जाते हैं, लोग बटन दबाते हैं दुखी हो जाओ हम दुखी हो जाते हैं। लोगों के व्यवहार, लोग कैसे व्यवहार करते हैं, सिचुएशंस कैसे बदलती हैं, उससे हमारे अंदर की खुशी डिसाइड होती है। तो पावरफुल कौन हुआ, सिचुएशंस या मैं? अभी हमने लोगों को पावरफुल होने दिया है। अब आत्मा का ज्ञान जानिए। क्या ज्ञान? कि मैं पावरफुल हूँ, तो मैं लोगों को हावी नहीं होने दूंगी। सिचुएशंस बदलती रहती हैं, सिचुएशंस पे तो मेरा कंट्रोल नहीं है, परंतु मैं अपने ऊपर तो कंट्रोल रख सकती हूँ। तो हम लोगों को हावी होने देते हैं, नेगेटिविटी को हावी होने देते हैं। कोई मुझसे कैसा भी व्यवहार करके चला जाता है, मेरे पे हावी हो जाता है और मैं उसके गलत व्यवहार के कारण अपने आप को भी नेगेटिव कर लेती हूँ। तो अपने आप को पॉजिटिव करें। हर बार ऐसा क्यों कि नेगेटिव जीते और पॉजिटिव हार जाए? अब इक्वेशन चेंज करेंगे। हमें पॉजिटिव को जिताना है और नेगेटिव को हराना है। अधर्म को हारना चाहिए, धर्म की जीत होनी चाहिए। यही तो हमारी संस्कृति हमें सिखाती है, हमारे ऋषि मुनि, हमारे गुरुजन सिखाते हैं। तो हमारे अंदर दो तरह की संपदा है, दैविक और आसुरी। तो दैविक संपदा को जिता दीजिए, याद कराइए कौन पावरफुल ज़्यादा है। हम हार जाते हैं, अपने आप को हरा देते हैं। किसी की बात चुभ गई, अब पूरा दिन वो माइंड में घूम रही है कि उसने ऐसा कहा, मेरे बच्चे ने मुझे ऐसा बोल दिया, उसने मेरे साथ ऐसे व्यवहार किया, तो हम माइंड में उसे घुमाते रहते हैं, रोटेट करते रहते हैं। इस आदत को छोड़ दीजिए। मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ, इसे याद रखिए। लोग बुरा मान जाते हैं, कहते हैं उसने ऐसा कहा, बुरा तो लगना ही था ना, वो कैसा कह रहा है, मुझे कैसे बुरा ना लगे। तो इसको चेंज करें। तरह तरह के लोग, बीमार लोग हॉस्पिटल में आते हैं, डॉक्टर क्या करता है, उनका इलाज करता है, परंतु क्या डॉक्टर उनके साथ खुद भी बीमार हो जाता है? ये जो संसार है ये भी एक हॉस्पिटल की तरह है। यहाँ तरह तरह के मरीज़ हैं, कोई क्रोध से पीड़ित है, कोई ईगो से पीड़ित है, कोई कंट्रोल करना चाहता है सबको, कोई ईर्ष्या से पीड़ित है, सभी बीमार हैं। इन बीमार लोगों के बीच जो लोग साधना करने वाले होते हैं वो डॉक्टर और नर्स की तरह होते हैं। वो उन्हें हावी नहीं होने देते, उनकी बीमारी को ठीक करते हैं, उन्हें पॉजिटिविटी देते हैं, उनकी नेगेटिविटी को कम करते हैं। तो आपकी लाइफ में भी ऐसे कुछ लोग होंगे जो इरिटेट करते होंगे, इरिटेटिंग होंगे, आपको बुरा बोलते होंगे या आपसे ईर्ष्या करते होंगे या नफ़रत करते होंगे।
उनमें से किसी एक व्यक्ति को अपने मन से चुन लीजिए, क्योंकि धर्म प्रयोग सिखाता है, धर्म सिर्फ थ्योरी नहीं सिखाता। तो हमने एक व्यक्ति को चुना जिसे आप बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे हैं। अब आपने क्या प्रयोग करना है कि वो कैसा भी व्यवहार करे, मुझे प्रेम, सम्मान, शांति से जवाब देना है। पहले क्या मन की प्रोग्रामिंग थी, एक सुनाएगा मैं दस सुनाऊंगी। उसको चेंज करें, चेंज कि मुझे सम्मान से बात करनी है। क्यों? क्योंकि मैं पावरफुल हूँ ना, मैं पॉजिटिव हूँ, मैं क्यों नेगेटिव हूँ? तो डेली के meditation में आपने अपने मन को समझाना है कि मुझे आज उसके साथ अच्छा व्यवहार रखना है, गलत व्यवहार बिल्कुल नहीं रखना है। शुरू में मन विद्रोह करेगा, ऐसा क्यों, मुझसे नहीं होता, मैं नहीं कर सकता। मन को फिर दोबारा समझाइए, मन को समझाने से मन मान जाता है। तो डेली समझाना पड़ेगा। फिर माइंड कहेगा कितनी बार अच्छा करें, दूसरा तो गलत करता ही जा रहा है। तो आपने बोलना है कि वो काउंट नहीं करता गलत करने में, तो मैं क्यों काउंट करूं अच्छा करने में, मुझे नहीं गिनना, मैं जितना हो सकेगा अच्छा व्यवहार करूंगा। अब इसका फ़ायदा क्या है? जो व्यक्ति हमेशा स्थिर रहता है अपनी मधुरता में, अपने प्यार में, अपने पे कंट्रोल रखता है, उसकी जो इनर पावर है वो पावर उसकी बढ़ती चली जाती है। और दूसरा व्यक्ति जो गलत कर रहा है वो नेगेटिविटी में फंस के अपनी पावर को घटाता जा रहा है। दूसरी बात, जो व्यक्ति युक्त है, योगी है, जुड़ा है, उसको बेस्ट happiness प्राप्त होती है।